मंगलवार को सीएम योगी आदित्यनाथ ने मृतक विवेक के परिवार वालों से मुलाकात की और साथ ही उनकी हर मांग को स्वीकार भी किया, जिसके कुछ घंटे बाद ही सीएम योगी ने अपने वादों को पूरा करना शुरू कर दिया। सूत्रों के अनुसार लखनऊ के नगर आयुक्त इंद्रमणि त्रिपाठी उनके आवास पर पहुंचे और शैक्षिक प्रमाण पत्र लेकर कार्यालय चले गए। इसके कुछ देर बाद ही कल्पना तिवारी को नगर निगम लखनऊ में जनसंपर्क अधिकारी का पद ऑफर किया गया है। हालांकि अभी तक इसकी किसी भी तरह कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं दी गई है। राज्य सरकार पर बढ़ा विवेक तिवारी की पत्नी का भरोसा, नगर निगम विभाग में इतनी सैलरी पर होगी जॉइनिंग। कल ही लखनऊ के मेयर संयुक्ता भाटिया ने उनको नौकरी का आश्वासन दिया था। इस पद के मिलने के बाद कल्पना तिवारी की सैलरी 45 से 50 हजार रुपए के बीच निर्धारित करने की बात भी कही जा रही है। इससे लखनऊ नगर निगम में पीआरओ की पोस्ट नहीं थी। कल्पना तिवारी की नियुक्ति की सूचना नगर आयुक्त इंद्रमणि त्रिपाठी ने प्रमुख सचिव सूचना अवनीश अवस्थी के साथ मिलकर उनको दी। सीएम से मुलाकात के बाद मृतक विवेक की पत्नी कल्पना तिवारी ने भी बयान देते हुए कहा कि आज उनका राज्य सरकार पर भरोसा बढ़ गया। आज उन्होंने अपने परिवार के साथ सीएम से मुलाकात की, जिसमें सीएम ने उनकी सारी बातें सुनी। उन्होंने सीएम के सामने अपने पति की निर्मम हत्या होने के बाद न्याय की मांग की और साथ ही कड़ी से कड़ी सजा की मांग की। कल्पना का कहना है सीएम ने उनकी सारी बातें सुनी और वे अब संतुष्ट है कि उनके पति को न्याय मिलेगा। राज्य सरकार पर बढ़ा विवेक तिवारी की पत्नी का भरोसा, नगर निगम विभाग में इतनी सैलरी पर होगी जॉइनिंग। इसी के साथ सीएम ने कार्यवाही की पूरी रिपोर्ट भी मांगी है और अफसरों के साथ दोबारा तलब भी किया। साथ ही दिनेश शर्मा ने भी बच्चों के भविष्य की चिंता जताई और मां और बच्चों के नाम पाँच लाख रुपए की एफडी कराने का आदेश दिया है। बच्चों के भविष्य की चिंता जताते हुए उन्होंने बच्चों के लिए हर संभव मदद करने का आश्वासन दिया। इस मुलाकात में प्रमुख गृह सचिव भी मौजूद रहे। बता दें, आए दिन बढ़ रही घटनाओं से सीएम योगी नाराज चल रहे हैं। उन्होंने एक बार फिर से अफसरों को बुलाकर तलब किया है। साथ ही उन्होंने विवेक तिवारी की पूरी रिपोर्ट मंगवाकर जांच भी की है।